Namaste, welcome back to Happy Homemaking. Before starting the video, I want to wish all of you a very happy new year. अभी आप बोलोगे जनवरी खत्म होने को है और आप अभी हैप्पी न्यू ईयर बोल रहे हो, सही बात है, लेकिन पूरा जनवरी मैंने एक भी वीडियो नहीं डाली क्योंकि मैं घर गई थी, वो भी एक साल के बाद। तो आप समझ सकते हो अगर आप एक साल बाद अपना घर जाए तो सिचुएशन क्या होता है। उस टाइम सिर्फ और सिर्फ फैमिली मैटर करती है, बाकी सब सेकेंडरी हो जाते हैं। But now I am back. I promise from today onwards आपको एवरी संडे एक बहुत ही इंटरेस्टिंग एंड नई वीडियो मिलेगी। तो this is the excuse मेरी गायब होने का, but not a lame one. अभी आज के वीडियो के बारे में बात करते हैं। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी jewellery organization video. इस वीडियो में मैंने बहुत ही Simple सा DIY organiser आपके साथ शेयर करूंगी, जिसमें आप आपका ज्वेलरीज बहुत आसानी से ऑर्गेनाइज कर पाएंगे, वो विजिबल रहेगा और वो Easy टू रीच रहेगा। तो वीडियो स्टार्ट करेंगे, लेकिन स्टार्ट करने से पहले क्विक रिमाइंडर, अगर आप organization, cleaning, DIY and shopping related video पसंद करते हैं then please subscribe Happy Homemaking, और अगर सब्सक्राइब किया है then please click the bell icon ताकि मेरा कोई भी न्यू अपलोड सब मिस ना करे। लास्ट जो वीडियो मैंने शेयर की थी वो भी एक ज्वेलरी हॉल वीडियो था। I hope आप वो वीडियो देखा है, अगर नहीं देखा है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, आप जरूर चेक कर सकते हैं। Now let's jump into today's video.
तो सबसे पहले डैंगल इयररिंग्स, हुप्स या तो ड्रॉप इयररिंग्स के लिए हम लोग एक ऑर्गेनाइजर बनाएंगे और उसके लिए हम लोग यूज़ करेंगे टेबल कैलेंडर। इस टाइप का टेबल कैलेंडर हम सभी के घरों में होता है और साल ख़त्म होने से हम इसे फेंक देते हैं, लेकिन इस टेबल कैलेंडर से आप बहुत ही अच्छा एक इयररिंग ऑर्गेनाइजर बना सकते हैं। तो सबसे पहले जो डेट पेजेस था उसको हम लोग अलग कर लेंगे और ये जो पीस बोर्ड पोर्शन है इसको हम लोग यूज़ करेंगे एज अ ऑर्गेनाइजर। इस टाइप के बोर्ड पिन कोई भी स्टेशनरी शॉप में आपको 25 to 30 rupees में मिल जाएगी। हम ये बोर्ड पिन यूज़ करेंगे। टेबल कैलेंडर के ऊपर एक पर्टिकुलर गैप मेंटेन करते हुए हम ये जो बोर्ड पिन है उसको अटैच कर देंगे। मैंने एक रो में 5 बोर्ड पिन यूज़ किया है, आप अपना रिक्वायरमेंट के हिसाब से ज़्यादा या कम यूज़ कर सकते हैं। अभी ये टेबल कैलेंडर के दोनों तरफ हम लोग बोर्ड पिन लगाएंगे और टोटल 4 रो बनाएंगे। हर एक रो में मैंने 5 बोर्ड पिन यूज़ किया है, इसका मतलब टोटल 20 बोर्ड पिन मैंने यूज़ किया है और इस ऑर्गेनाइजर में मैं 20 इयररिंग्स ऑर्गेनाइज करके रख सकती हूँ। तो अभी आप इसमें आपका जो डैंगल्स है, जो हुप्स इयररिंग्स है, उसको ऑर्गेनाइज करके रख सकते हैं।
इयररिंग्स का एक्सेस बहुत ज़्यादा Easy होगा और हर एक इयररिंग विजिबल होगा, आपको पता रहेगा आपका कलेक्शन में कौन कौन सी इयररिंग ऑलरेडी है।
तो इस टाइप का ऑर्गेनाइजर से आप आपका जो भी डैंगल्स है, जो भी ड्रॉप इयररिंग्स है उसको ऑर्गेनाइज कर पाएंगे। लेकिन जो पुश इयररिंग्स होता है, जो स्टड होता है, उसको आप इस तरीके से ऑर्गेनाइज नहीं कर सकते। उसके लिए आप जो सेक्शन बॉक्स आते हैं इयररिंग ऑर्गेनाइजर के हिसाब से उसको यूज कर सकते हैं, लेकिन उसमें आप जब भी कोई इयररिंग्स एक्सेस करना चाहेंगे बॉक्स बार बार ओपन करना पड़ेगा, बॉक्स के बीच में आपको जगल करना पड़ेगा। तो इसलिए आप दूसरे तरीके के एक ऑर्गेनाइजर यूज कर सकते हैं, जो भी मैं आपके साथ अभी शेयर करने वाली हूँ।
तो for this organizer you need a cereal box. कोई भी कार्डबोर्ड बॉक्स चलेगा, आप चाहे तो शू बॉक्स भी ले सकते हैं। तो उसका जो ब्रॉड पार्ट है, जो सबसे बड़ा साइड है, उसको हम लोग कट कर लेंगे। तो इस टाइप का एक ट्रे के शेप में वो बॉक्स आ जाएगी। अभी ये बॉक्स हम लोग यूज करेंगे एज अ ऑर्गेनाइजर। और इसके साथ आपको चाहिए इस टाइप का फोम शीट। ये आपको कोई भी हार्डवेयर के दुकान में मिल जाएगी। मैंने थोड़ा सा थिक वाला यूज़ किया है, आप चाहे तो जो नॉर्मल पतला वाला आते हैं वो भी आप यूज़ कर सकते हैं। अभी ये फोम शीट को जो बॉक्स हमने बनाया उसी के मेजरमेंट के हिसाब से कट लेंगे। तो मैंने 2 पीस कट किया है, आप अपना रिक्वायरमेंट के हिसाब से ये पीस बना सकते हैं, 3, 4, 5, जो आपका मर्जी है। जो सबसे नीचे वाला पीस है उसको हम लोग नॉर्मल जो बॉक्स का एग्जैक्ट मेजरमेंट है उसी हिसाब से कटेंगे, लेकिन जो उसके ऊपर में जो भी पीस हम लोग रखेंगे फोम शीट का, उसको थोड़ा सा छोटा साइज करेंगे ताकि इजीली आप उसको मूव कर पाए। तो अभी आप चाहे तो ये जो बॉक्स है इसको आप एक रैप कर सकते हैं डेकोरेटिव पेपर से, ना चाहे तो ना रैप कर सकते हैं। तो मैंने एक वाइट पेपर से इसको थोड़ा सा रैप कर दिया और अभी उसके अंदर ये फोम शीट जो है उसको प्लेस कर दूंगी। तो देखिए कैसे इजीली मैंने ऊपर का फोम शीट मूव कर सकती हूँ। तो अभी आप इसके अंदर आपका जो भी पुश इयररिंग्स है, जो भी स्टड है, उसको आप ऐसे ऑर्गेनाइज करके अटैच करके रख पाएंगे। आपका हर एक इयररिंग विजिबल रहेगा, Easy एक्सेस रहेगा और आप आसानी से ऊपर का जो फोम शीट है उसको हटा के नीचे वाला फोम शीट में जो भी आपका इयररिंग लगा हुआ है उसको भी एक्सेस कर पाएंगे। अभी ये पूरा सेटअप को आपका ड्रेसर का जो ड्रॉयर है आप उसके अंदर रख दीजिए, आपका इयररिंग विजिबल रहेगा, Easy एक्सेस रहेगा और ऑर्गेनाइज रहेगा।
नेक्स्ट DIY है एक ड्रॉअर ऑर्गेनाइजर, जिसमें हम डिफरेंट काइंड ऑफ ज्वेलरी एक साथ ऑर्गेनाइज करके रख पाएंगे। तो इसके लिए मैं यूज करूंगी this kind of scoop, जो कि डिटर्जेंट पाउडर के साथ आते हैं। स्कूप का जो एक्स्ट्रा पोर्शन है उसको कट कर लेंगे तो ये इस टाइप का एक स्क्वायर बॉक्स बन के रेडी हो जाएगा। अभी ये छोटा छोटा स्क्वायर बॉक्स जो है उसको किसी भी एक बड़ा बॉक्स के अंदर आप ग्लू से अटैच कर दीजिए तो छोटा छोटा सेक्शन बन के रेडी हो जाएगा। अभी ये सेक्शन के अंदर आप आपका जो रेगुलर हुआ ज्वेलरीज है उसको ऑर्गेनाइज करके रख सकते हैं, ताकि ऑफिस जाने के टाइम, कॉलेज जाने के टाइम आपको बार बार ढूंढना नहीं पड़े, सब कुछ आपका आंखों के सामने रहे। नहीं तो आप चाहे तो आपका जो बड़ा बड़ा झुमकाज होते हैं, जो बड़ा इयररिंग्स होता है, उसको भी आप इधर ऑर्गेनाइज करके रख सकते हैं। आपका जो रेगुलर वेयर नेक पीस है उसको आप ऑर्गेनाइज करके रख सकते हैं। तो सुबह का जो रश our है उस टाइम सब कुछ आपका आंखों के सामने रहेगा। इस टाइप का जो ज्वेलरी बॉक्स है जो हमें ज्वेलरी की दुकान से मिल जाता है, ये भी बहुत अच्छा सेक्शन का काम करेगा। इसका लीड एंड बॉक्स हम दोनों ही यूज कर सकते हैं। तो ये ऑर्गेनाइजर का जो भी ऑड कॉर्नर्स है, जैसे कि ये कॉर्नर जिसमें ये जो स्कूप है वो ठीक से नहीं प्लेस हो रहा था, तो उधर मैंने ये बॉक्स ग्लू के मदद से अटैच कर दिया और ये भी एक सेक्शन बनके रेडी हो गया। इस टाइप का जो ज्वेलरी बॉक्सेस होते हैं ये भी बहुत अच्छे से डिवाइडर का काम करते हैं। तो हमने जो ऑर्गेनाइजर बनाया उसमें इसको भी हम लोग प्लेस कर देंगे और इसके अंदर फिंगर रिंग्स रख सकते हैं, डेली वेयर जो नेक पीसेस है उसको ऑर्गेनाइज करके रख सकते हैं। तो अगर आप इस ऑर्गेनाइजर में आपका रेगुलर वेयर ज्वेलरी ऑर्गेनाइज करके रखेंगे तो कॉलेज जाने के टाइम, ऑफिस जाने के टाइम सब कुछ आपका आंखों के सामने रहेगा और Easy टू एक्सेस रहेगा। आप ये पूरा सेटअप को आपका ड्रेसर का ड्रॉयर में रख दीजिए और ये एकदम हैंडी हो जाता है। नेक्स्ट, ये ऑर्गेनाइजर जो है इसको मैंने छोटा मोटा चीज ऑर्गेनाइज करने के लिए बहुत साल पहले बनाया था, like tic tacs, bobby pin, safety pin, ये सब चीज बहुत ज्यादा गुम हो जाते हैं। तो इसको ऑर्गेनाइज करने के लिए आप इस टाइप का जो ट्रेज आते हैं ना, डिवाइडर ट्रेज बिस्किट के साथ, कुकीज के साथ, उसको आप यूज कर सकते हैं।
इस टाइप का ट्रे को कोई भी एक पीस बोर्ड के ऊपर आप ग्लू से अटैच कर दीजिए तो ये कुछ इस टाइप का बन के रेडी हो जाएगा। और आप इसके अंदर आपका जो भी छोटा मोटा एक्सेसरीज है जैसे कि tic tacs, bobby pin, safety pin जो कि काम के टाइम में मिलते नहीं है, उसको आप ऑर्गेनाइज करके रख सकते हैं। मैंने ये बहुत साल पहले बनाया था। एक प्लास्टिक के लीड के ऊपर मैंने ये ट्रे को फेविकॉल से अटैच कर दिया, उसके बाद कलर किया था। आप चाहे तो डेकोरेट कर सकते हैं, ना चाहे तो नहीं कर सकते हैं, लेकिन ये बहुत काम का चीज़ है, बहुत इफेक्टिव है। आप घड़ी ऑर्गेनाइज करके रख सकते हैं, आपका जो हेयर एक्सेसरीज है उसको ऑर्गेनाइज करके रख सकते हैं। ये आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आप चाहे तो आपका जो रेगुलर वेयर नेक पीस है उसको भी ऑर्गेनाइज करके रख सकते हैं। नेक्स्ट है ये टीकअप होल्डर, जिसको भी आप एक ज्वेलरी ऑर्गेनाइजर के हिसाब से यूज कर सकते हैं। अगर आपके पास कोई भी डिस्कार्डेड टीकअप होल्डर्स है तो आप उसको as a bangle organizer use कर सकते हैं। टीकअप होल्डर में आप बहुत अच्छे से आपका जो बैंगल्स है उसको ऑर्गेनाइज करके रख पाएंगे। आपका हर एक बैंगल विजिबल रहेगा और आपको एक्सेस करने में भी आसानी होगी। इस टाइप के सीडी पाउचेस तो हम सभी के घरों में होता है और ये पड़े पड़े खराब होते हैं, लेकिन इसको आप ज्वेलरी सेट ऑर्गेनाइज करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। इसके अंदर इस टाइप के ट्रांसपेरेंट पाउचेस है जिसके अंदर अगर आप आपका ज्वेलरी रखेंगे तो वो विजिबल होगा और बहुत अच्छे से ऑर्गेनाइज भी रहेगा। लेकिन आप इसके अंदर कोई भी हेवी ज्वेलरी ऑर्गेनाइज नहीं कर सकते। जो छोटा मोटा जंक ज्वेलरी सेट होते हैं उसको ही आप इसके अंदर ऑर्गेनाइज करके रख सकते हैं। नेक पीस को हैंग करने के लिए और ऑर्गेनाइज करने के लिए आप पीस बोर्ड और बोर्ड पिन का यूज़ कर लीजिए। पीस बोर्ड को एक अच्छे से रैपिंग पेपर से रैप कर लीजिए और हैंग करने के लिए कोई भी थ्रेड अटैच कर दीजिए। अभी इसके ऊपर हम लोग बोर्ड पिन अटैच करेंगे। मैं इधर एक एक रो में 6 बोर्ड पिन यूज़ किया। आप आपके रिक्वायरमेंट के हिसाब से बोर्ड पिन यूज़ कीजिएगा, लेकिन दो बोर्ड पिन के बीच थोड़ा सा गैप ज़रूर रखिएगा ताकि वो जो नेक पीस आप हैंग करेंगे उसको एक्सेस करने में आपको Easy हो, एक के साथ एक नेक पीस जो है वो टैंगल ना हो जाए। तो इस तरीके से मैंने एक रो में 6 बोर्ड पिन अटैच कर दिया और इसी तरीके से मैंने 2 रो बना लिया। अभी ये जो बोर्ड बन के रेडी हुआ है इसको मैं जो मिरर का जो बैक वॉल है उसके ऊपर हैंग कर सकती हूँ। आप चाहे तो आपका जो वार्डरोब है उसके जो डोर है उसमें हैंग कर सकते हैं, नहीं तो मिरर का जो पास वाली वॉल होती है उसके ऊपर भी आप इसको हैंग कर सकते हैं और उसमें आपका जो भी नेक पीसेस है उसको ऑर्गेनाइज करके रख सकते हैं।
लास्ट जो ऑर्गेनाइजर मैं आपके साथ शेयर करूंगी ये कोई DIY organiser नहीं है, लेकिन एक मस्ट have organiser है। इसमें आप ज्वेलरी के साथ साथ मेकअप भी ऑर्गेनाइज करके रख सकते हैं। ये ट्रैवल के लिए बहुत अच्छा है। अगर आप कोई भी शादी या फंक्शन अटेंड करने वाले हो तो इस टाइप का एक ऑर्गेनाइजर आपके पास होना बहुत ज़रूरी है। इसमें काफ़ी सारे पॉकेट्स दिया हुआ है। एक बड़ा सा पॉकेट्स आपको आपका जो मेकअप है उसको ऑर्गेनाइज करने के लिए, बैंड टाइप का दिया हुआ है ताकि आपका हेयर एक्सेसरीज आप रख पाए। छोटा छोटा 3 पॉकेट्स है। ज्वेलरी ऑर्गेनाइज करने के लिए पाउच दिया हुआ है, बैंगल्स रखने का जगह है। तो ये एक कॉम्पैक्ट ऑर्गेनाइजर है। तो अगर आप कोई भी फंक्शन या शादी अटेंड करने वाले हो तो उसमें आपका मेकअप का जो भी ज़रूरत के सामान है आप इसके अंदर ऑर्गेनाइज कर सकते हो। इसका क्वालिटी बहुत अच्छा है। क्लोजर जो है, मेन क्लोजर जो है वो जिप क्लोजर है। तो ये एक हैंडी प्रोडक्ट है। इसमें 4 पाउच दिया हुआ है जिसके अंदर आप आपका जो भी ज्वेलरीज है उसको ऑर्गेनाइज कर सकते हो, बैंगल्स रख सकते हो। हर एक चीज़ सी थ्रू है तो आपको इजीली पता चल जाएगा कि आपके पास क्या क्या ज्वेलरीज है और कहाँ कहाँ रखा हुआ है। और जो मेकअप वाला पोर्शन है उधर जो छोटा छोटा पॉकेट्स है उसके अंदर आप आपका फाउंडेशन, बीबी क्रीम, प्राइमर सब कुछ ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। आई मेकअप ऑर्गेनाइज कर सकते हैं, आपका जो एक्सेसरीज है उसको ऑर्गेनाइज कर सकते हैं, आपका लिपस्टिक ऑर्गेनाइज करके रख सकते हैं। और जो बड़ा सा पाउच है, जो बड़ा बड़ा सा पॉकेट है उसके अंदर आपका मेकअप का सामान like moisturiser, compact, blusher, eye shadow, आप सब कुछ इसके अंदर ऑर्गेनाइज करके रख सकते हैं। ये पॉकेट जो है ये काफी बड़ा पॉकेट है तो इसके अंदर इजीली आपका हर एक सामान इजीली आ जाएगा।
Thanks for watching this video. If you like the video then please give it a big thumbs up and don't forget to comment and share. You can also check out other videos available on my channel. I will see you with a new video on next Sunday. Till then, take care and bye-bye.